Second lecture of basic maths में हम slope के बारे में पढ़ेंगे और फिजिक्स में slope दो तरीके से डिफाइन होगा। हम slope के magnitude के बारे में जानेंगे, स्लोप्स magnitude, और हम बात करेंगे slope के डायरेक्शन की, क्योंकि फिजिक्स में हर चीज़ डायरेक्शन से रिलेटेड है, तो हम इसकी भी बात करेंगे कि slope का डायरेक्शन क्या है। बट उससे पहले एक बार quick revision of last lecture कि slope होता क्या है। तो slope is basically in physics और इन मैथ्स ऑल्सो, slope किसी भी लाइन का angle with the positive x axis, अगर ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो जो भी ये एंगल बनाता है ये इसके बारे में बताता है। तो slope को हम तीन तरीके से डिफाइन करते हैं इन फिजिक्स। हम बात करेंगे slope की delta y by delta x. अगर चेंज बहुत बड़ा है तो हम delta y by delta x बोलेंगे। हम इसको टैन थीटा भी बोलेंगे, because जो भी एंगल ये बना रहा है पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ, हम उसकी बात करेंगे। और अगर चेंज बहुत छोटा है, जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, so it is also defined as d y by d x. और इस चीज की चर्चा जो है हम बाद में करेंगे, लेटर, ओके, हम इसकी बाद में चर्चा करेंगे। तो फिलहाल हम केवल magnitude और डायरेक्शन से बहुत सारे ग्राफ के बारे में समझ सकते हैं। और जब भी हम magnitude की बात करेंगे, हम बात करेंगे कि magnitude उसका इंक्रीज कर रहा है, magnitude slope का डिक्रीज कर रहा है, या magnitude कांस्टेंट रह रहा है। और जब हम डायरेक्शन की बात करेंगे तो हम डायरेक्शन की बात करते वक्त हम बात करेंगे कि slope जो है वो पॉजिटिव है या slope जो है नेगेटिव है। हम ये दो चीजें बात करेंगे, because physics में तो अभी हमने देखा था कि भाई हर चीज में पॉजिटिव नेगेटिव आ रहा है, काइनेमेटिक्स में पॉजिटिव नेगेटिव आ रहा है, आप डायरेक्शन में पॉजिटिव नेगेटिव आ रहा है, वेक्टर में पॉजिटिव नेगेटिव आ रहा है, तो slope में भी पॉजिटिव नेगेटिव आएगा और इसका भी डायरेक्शन होता है। सो नाउ मूविंग अहेड, कुछ एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं before we jump on to physics. सबसे पहला जो एग्जाम्पल है, हम मैं आपसे पूछूंगा, और हम किसी भी इस टाइप के लाइन की बात अगर हम करें तो हम इसको बोलेंगे पॉजिटिव slope. क्योंकि पॉजिटिव slope क्यों? क्योंकि मैंने बोला slope क्या होता है, टैन ऑफ थीटा होता है, और जीरो पे, टैन जीरो पे अगर हम थीटा को जीरो डिग्री कर दें तो इसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। मतलब टैन जीरो कब होगा, जब एक लाइन जो है बिल्कुल इस तरीके से होगा। टैन 90 डिग्री कब होगा, क्योंकि हम थीटा तो ये डिफाइन कर रहे हैं, एंड देयरफॉर टैन 90 डिग्री जो होगा ये होगा इन्फिनिटी, जब ये लाइन वर्टिकल हो जाएगा इस तरीके से, और जो एंगल ये बनाएगा, ये एंगल, ये theta is equal to 90 degree, हम यहां पे बात करेंगे। सो, आप देखो जीरो और इन्फिनिटी के बीच में, जीरो और 90 डिग्री के बीच में जितने भी एंगल होंगे मतलब जीरो से लेके थीटा से लेके 90 डिग्री के बीच में टैन की जो वैल्यू है ये हमेशा ही पॉजिटिव होगी। टैन 30 डिग्री की वैल्यू देख लो, टैन 60 डिग्री की वैल्यू देख लो, ये हमेशा ही पॉजिटिव होगी। And therefore tan theta in zero to 90 positive है। तो हम क्या बोलेंगे, ये जो स्लोप है ये भी पॉजिटिव है। ओके, अब एग्जाम्पल्स कर लेते हैं बहुत सारे। अब ये बताओ, ये वाला स्लोप पॉजिटिव है? यस, ये भी स्लोप पॉजिटिव है। ये वाला स्लोप पॉजिटिव है? यस, ये भी पॉजिटिव है। मतलब हम सारे लाइन जो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ ऑरेंज से, they are all positive slopes. मतलब मैं ये बोल सकता हूँ इस सारे लाइन का स्लोप जो है ये पॉजिटिव है। तो हम पहली चीज तो जान गए कि स्लोप के बारे में, स्लोप के नेचर के बारे में कि स्लोप पॉजिटिव होता है। अब कौन सा नेगेटिव होगा फिर? तो जो भी एंगल 90 डिग्री से ज्यादा होगा, मतलब जैसे ही आप, आपने ये भी पढ़ा होगा ट्रिग्नोमेट्री में कि जैसे ही क्वाड्रेंट सेकंड हो जाता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट से सेकंड क्वाड्रेंट में सारी टैन की वैल्यूज नेगेटिव होती हैं। यहाँ पे टैन थीटा इज नेगेटिव। तो जब भी लाइन, अभी हम चले जाते हैं सेकंड उसमें, सेकंड ग्राफ में, और सेकंड ग्राफ में जब भी लाइन एक्स एक्सिस के साथ, अगर ये एक्स एक्सिस है, 90 डिग्री से ज्यादा बना रहा होगा एंगल, मतलब इस तरीके का एंगल बना रहा होगा। तो ये देखो एंगल क्या है, 90 डिग्री से ज्यादा है, ठीक है। इस तरीके का एंगल बना रहा होगा, ये भी 90 डिग्री से ज्यादा है। इस तरीके का एंगल बना रहा होगा, इस तरीके का एंगल बना रहा होगा। इन सभी केसेस में एंगल जो है 90 डिग्री से ज्यादा है, and therefore in all the cases, in all the cases slope जो है, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ slope is negative. Okay, slope is negative. तो पॉजिटिव और नेगेटिव आई होप आपको समझ में आ गया हो, और क्यों होता है ये भी आपको समझ में आ गया हो। अभी हम बहुत सारी चीजें इसको फिजिक्स में जब अप्लाई करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब हम बात करते हैं Magnitude of Slope. तो Magnitude जैसा मैंने बताया ये इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, अभी देख लेते हैं दोनों ही केसेस में। और सिंपल ढलान से अगर आप देखोगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल है, इस नंबर लाइन पे एक, मैं इस तरीके से स्लोप डिफाइन करता हूँ। वो बहुत स्टीप स्लोप हो गया है ना, क्योंकि एंगल बहुत ज़्यादा है और टैन आपको पता है जैसे 90 के पास आता है इन्फिनिटी हो जाता है, तो ऑब्वियसली ये बहुत स्टीप स्लोप है। अब यहाँ पे अगर ये स्लोप, अगला स्लोप, ये मैं बोलता हूँ this is, uh, first slope, this is second slope. अब आप क्या बोलोगे, Magnitude डिक्रीज कर रहा है स्लोप का या इंक्रीज कर रहे हैं? तो ऑब्वियसली आप बता दोगे बहुत आसानी से कि भाई Magnitude तो डिक्रीज कर रहा है, ये ज्यादा स्टीप था, ये कम स्टीप है। अब अगर मैं तीसरा लाइन इस तरीके से ड्रॉ करूँ, आप बोलोगे ये और भी कम हो गया। तो बिल्कुल आसान है कि भाई Magnitude यहाँ पे 1 से लेके 2 से लेके 3 तक स्लोप का Magnitude, ढलान जो है कम हो रहा है, मतलब स्टीपनेस कम हो रहा है। तो स्टीपनेस कम हो रहा है, ठीक है, स्टीपनेस कम हो रहा है। सो 1 से 2 से 3 तक जाते वक्त स्टीपनेस जो है बहुत कम हो रहा है। So this is we talk about magnitude कम हो रहा है। ज्यादा क्या होगा अगर यही चीज, यही चीज अगर मैं उल्टे तरीके से बनाता कि भाई पहले मैं, पहले स्टीपनेस बहुत कम था, ऐसे था, फिर आपने स्टीपनेस बढ़ा दिया, फिर आपने स्टीपनेस बढ़ा दिया, फिर आपने स्टीपनेस बढ़ा दिया। सो 1 2 3 एंड 4, यहां पे क्या हो गया, स्लोप का Magnitude जो है, magnitude is increasing between 1 to 4। तो Magnitude 1 से 2 से 3 से 4 से बढ़ रहा है, क्योंकि आप अभी कुछ एंगल वैंगल नहीं देख रहे हो, आप बस स्टीपनेस देख रहे हो कि स्टीपनेस बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है। बढ़ रहा है, बिल्कुल बढ़ रहा है। अब नेगेटिव के लिए बात कर लेते हैं, तो उसके बाद फिजिक्स कर लेंगे। तो नेगेटिव स्लोप में भी सेम चीज आएगी, स्टीपनेस आपको पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू नहीं देखना है। मोस्टली बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर नेगेटिव में वैल्यू जो है ना वो मैथ्स में अलग तरीके से पढ़ा था, यहाँ पे भी बिल्कुल स्टीपनेस की बात करेंगे। आप ये बताओ, ये ज्यादा स्टीप है कि ये ज्यादा स्टीप है कि ये ज्यादा स्टीप है? तो ऑब्वियसली आप बोलोगे 1 जो है सर बहुत ज्यादा स्टीप है, 2 उससे कम स्टीप है, 3 उससे कम स्टीप है, नेगेटिव है, ये तीनों स्लोप नेगेटिव है, बट 1 ज्यादा स्टीप है। इसलिए Magnitude की जब हम बात करेंगे, जब हम Magnitude की बात करेंगे तो सिंपल रखेंगे, Magnitude ऑब्वियसली 1 का ज्यादा है। अब हम माइनस साइन लगा के नहीं देखते Magnitude, Magnitude केवल एक नंबर है और यहाँ स्टीपनेस से हम मतलब है बस हमें कि ये ज्यादा स्टीप है तो ये इसका Magnitude ज्यादा है। 2 कम स्टीप है तो 1 से Magnitude जो है 1 का 2 से ज्यादा है और 2 का 3 से ज्यादा है, मतलब 1 से 3 जाते वक्त Magnitude डिक्रीज हो रहा है। अगर 1 से 2 से 3 तक जाएंगे तो Magnitude इज डिक्रीजिंग। तो क्लियरली आपको दिख रहा है कि अगर ये लाइन था, और मेरे थोड़े लाइन बनाने के टेक्निक पे मत जाना, नहीं तो कई बार लाइन बिकम्स, मेरे लिए लाइन जो है ना, हाँ, ये अच्छे से बना देते हैं, रुक जाओ। सो बेसिकली ये और तीसरा ये, ठीक है। सो 1 से 2 से 3 तक अगर हम डिफाइन करेंगे तो आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से Magnitude जो है हम केवल स्टीपनेस से रिलेट करते हैं। ओके, अब देखो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज, अब हम फिजिक्स में उतर जाते हैं। फिजिक्स में हमने पिछले लेक्चर में एक एक्स टी ग्राफ पढ़ा था, ठीक है, और ग्राफ कितना इंपॉर्टेंट है फिजिक्स में आपको दिखेगा। फिजिक्स में अगर ग्राफ समझ में आ गया तो आप तो question easy peasy lemon squeezy की तरह सॉल्व कर सकते हो।
तो बेसिकली क्या है यहाँ पे फिजिक्स में अगर हम देखें ग्राफ का एक्स टी ग्राफ ही ड्रॉ करते हैं। लास्ट lecture में हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया था, ठीक है। आज हम एक कर्व ड्रॉ करेंगे एक्स टी, और बिना बहुत कुछ जाने, केवल बेसिक नॉलेज जाने हुए आप देखोगे बहुत सारी चीजें आप बता सकते हो, ठीक है। ये वाला पार्ट हटा देते हैं, कर्व। अब आप देखो कि अगर मैं बोलता हूं, आपको कल पिछले lecture में ये समझ में जरूर आ गया था कि भाई X T graph X metre में अभी मोस्टली और टाइम सेकेंड में, वैसे एक्स टी ग्राफ हम डिफाइन करते हैं। Slope of X T graph, ठीक है, किसी भी इंस्टेंट पे अगर ड्रॉ करोगे तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी देगा, किसी भी दो पॉइंट के बीच में ड्रॉ करोगे तो वो एवरेज वेलोसिटी देगा। बट हम अभी इंटरेस्टेड हैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी में, तो slope of X T graph at any point, at any point, okay, it will give me instantaneous velocity. या आगे जाते वक्त हम केवल, आ, हम केवल वेलोसिटी की बात करेंगे, ठीक है। कई बार इंस्टेंटेनियस वर्ड ड्रॉप हो जाता है और केवल हम वेलोसिटी की बात करते हैं, केवल वेलोसिटी दिया हुआ है तो उसका मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी ही होता है। तो slope of X T graph at any point is instantaneous velocity. और अब हम इस ग्राफ को देख के क्या हम वेलोसिटी के बारे में बता सकते हैं, क्योंकि मैं स्लोप के दो प्रॉपर्टीज के बारे में बता सकता हूं, स्लोप का Magnitude और स्लोप का डायरेक्शन, ठीक है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो इस पूरे ग्राफ में देखो, मैं किसी भी पॉइंट को सिलेक्ट करता हूं, ठीक है, मैं लेट से पहले पॉइंट को सिलेक्ट करता हूं और यहां पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर देता हूं, क्योंकि slope of X T graph at any point is instantaneous velocity. और स्लोप क्या है, ये टेंजेंट है जो मैंने किसी भी पॉइंट पे ड्रॉ किया, यही होगा यहाँ पे स्लोप इसका, क्योंकि अगर ढलान देखनी है मुझे वन का तो वन को मैग्नीफाई कर दो तो क्या दिखेगा, एक बिल्कुल एक बहुत छोटा ट्रायंगल दिखेगा, और वो ट्रायंगल जो है उसको एक्सटेंड कर देंगे तो वो टेंजेंट होता है, इस पॉइंट पे वन पे टेंजेंट होता है। सो अब देखो, ये पहली चीज बताओ मुझे, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है? तो ऑब्वियसली आप बोलोगे सर ये तो पॉजिटिव है क्योंकि एंगल जो है एक्यूट एंगल है, ये जो थीटा बना रहा है ये 90 डिग्री से कम है। अब टू पे देख लेते हैं, टू पे अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूं इस तरीके से, अब मैं पूछूं कि टू पे, ये वन पे तो आपने बोल दिया पॉजिटिव है, अब मैं अगर टू पे पूछूंगा तो टू पे क्या बोलोगे आप, एंगल पॉजिटिव है नेगेटिव है? तो यहां पे भी आप बोलोगे सर ये जो थीटा टू है, ये थीटा वन कर लेते हैं, थीटा टू जो है सर ये भी तो 90 डिग्री से कम है, एक्यूट एंगल है, तो ये भी पॉजिटिव होगा। तो मैंने बोला चलो बच्चों सही है।
वन और टू जो है एंगल इज पॉजिटिव, मतलब स्लोप इज पॉजिटिव, मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि वन और टू इस ग्राफ में, केवल ग्राफ देख के मैं बता सकता हूं कि वेलोसिटी जो है इस ग्राफ के लिए, वेलोसिटी इज ऑलवेज इस ग्राफ के लिए, यहां से लेके यहां तक की बात कर लें तो वेलोसिटी इज ऑलवेज पॉजिटिव, क्योंकि हर जगह पे velocity is always positive. Okay, तो ये तो इंफॉर्मेशन आ गई केवल देख के, कितनी है वैल्यू नहीं है वो सब अभी बात की बात है, बट ये तो पक्का है कि वेलोसिटी पॉजिटिव है। ओके, अब सेकेंड चीज जो हम सीखेंगे यहाँ पे वो है वेलोसिटी का Magnitude इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। तो मैं अब पूछूं आपसे कि वेलोसिटी का Magnitude, वेलोसिटी का Magnitude इंक्रीज कर रहा है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, क्रीजिंग मत बोल देना बच्चों, ठीक है, चैट में लिखना होता है आपको, तो आप तो क्या करोगे, आप क्रीजिंग बोल ही नहीं सकते। मेरे फ्रेंड्स थे कुछ आईआईटी के अंदर, मतलब थर्मोडायनेमिक्स में उनसे पूछा गया था वाइवा में कि भाई टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है डिक्रीज कर रहा है, फुल कॉन्फिडेंस उन्होंने बोला क्रीज, और सामने वाले ने इन्विजिलेटर ने पूरे नंबर भी दे दिए थे, उनको समझ में आया कि बच्चा सही बोल रहा है, इतना कॉन्फिडेंट है तो। तो आप मत कर देना ये, इसीलिए तो ऑनलाइन लेके आए कि आप जैसे बच्चे जो हैं वो क्रीज में बेवकूफ़ ना बना पाए टीचर्स को। एनीवेज, तो वेलोसिटी का Magnitude इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग। तो अब आप देखो यहाँ पे ढलान, ढलान जो है वो इंक्रीज कर रहा है, पहले ढलान कम था, ये देखो ये अभी हमने सीखा था। फिर देखो ढलान जो है, दूसरा ढलान जो है वो ऐसा कुछ है, तो ढलान इंक्रीज कर रहा है, वन से टू तक जाते वक्त steepness is increasing, steepness is increasing. So clearly आप बता सकते हो यहां पे कि वेलोसिटी का Magnitude, Magnitude इंक्रीज कर रहा है, वेलोसिटी का Magnitude मतलब सिंपल से इस ग्राफ से आप दो चीजें बता सकते थे इस ग्राफ को देखते हुए। मैं इस ग्राफ को अगर, अ, इनी मिनी टाइनी मिनी मो कर दूं, मैं छोटा सा कर दूं, एक मिनट। सो बेसिकली इस ग्राफ को हम कॉपी कर लेते हैं और नीचे एक बार पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और इसको हम छोट, हाँ हाँ पूरे को नहीं बोला भाई, इसको छोटा कर देते हैं। तो इस ग्राफ से हम दो चीज़ें सीख सकते हैं। इस ग्राफ से हम सीखेंगे कि velocity is positive and velocity का Magnitude, Magnitude इंक्रीज कर रहा है। ओके, तो अगर मुझे वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाना होता बच्चों, इसी से अगर मुझे वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाना होता तो मैं ये बोलता कि वेलोसिटी जो है इस कहीं तो ऐसा होगा, मतलब इस जगह पे होगा, और बिकॉज पॉजिटिव है और उसका Magnitude इंक्रीज कर रहा है। अब वो स्ट्रेट लाइन होगा कि नहीं होगा वो हम अगले लेक्चर में सीखेंगे, बट एटलीस्ट ये समझ में आ गया बेसिक, क्योंकि मैं हर रोज बोला है कि 15 से 20 मिनट का मैं लेक्चर लूंगा, और जो हमने लेक्चर में देखा वो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं क्विकली। मैंने आपको बताया कि हम आज के लेक्चर में स्लोप की बात कर रहे हैं। स्लोप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि स्लोप फिजिक्स के अंदर एक्स टी ग्राफ का स्लोप क्या देता है, वेलोसिटी के बारे में बताता है। तो आपको एक्स टी देख के वेलोसिटी पता चल जाएगा, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप जो है वो एक्सेलरेशन के बारे में बताता है। तो केवल एक्स टी ग्राफ दिया हुआ है उससे वेलोसिटी का नेचर पता चल गया, और वेलोसिटी के नेचर से आपको एक्सेलरेशन का नेचर पता चल जाएगा। मतलब सिंगल ग्राफ से अगर आप स्लोप समझ लेते हो तो एक्स टी से वी टी, वी टी से ए टी आप ड्रॉ कर सकते हो और समझ सकते हो वेलोसिटी के बारे में। बहुत सारे सवाल जो हैं स्पेशली वर्टिकल मोशन के, वो ग्राफ से एकदम से इजीली सॉल्व हो जाते हैं, इसलिए ग्राफ इंपॉर्टेंट है। बट अगेन कई बच्चे स्पेशली नीट वाले बच्चे, आप इग्नोर भी कर सकते हो इन ग्राफ को, अगर नहीं भी किया है तो आपसे प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएंगे, बिकॉज बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम नीट में आते हैं। तो स्लोप के Magnitude और डायरेक्शन के बारे में जानेंगे। जैसे फिजिक्स में हर एक चीज के Magnitude और डायरेक्शन के बारे में बात करते हैं जब भी वो वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो Magnitude या तो इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा या कांस्टेंट रहेगा, और डायरेक्शन पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, यही है। तो हमने कहा, और Magnitude जीरो भी हो सकता है, ठीक है। स्लोप का Magnitude कब होगा जीरो, जब वो टैन जो है एंगल जो है जीरो बनाएगा, मतलब कि हॉरिजॉन्टल लाइन इस चीज का, अ, Magnitude जीरो होता है। So now basically slope is delta y by delta x which is equal to tan theta and which is equal to dy by dx। यही हम स्लोप के बारे में समझेंगे। स्लोप मतलब किसी भी पॉइंट पे डेल्टा y निकालोगे, डेल्टा x निकालोगे, ये देखो किसके बराबर है इस ट्रायंगल में, ये tan थीटा के बराबर है। तो यही हमने सीखा अभी कि delta y by delta x is equal to tan theta. और यही बाद में आप सीखोगे या आप सीख चुके होंगे अपने स्कूल में कि इसी को हम dy by dx बोलते हैं जब ये डेल्टा y और डेल्टा x बहुत छोटा हो जाता है, टीनी मीनी माइनीमो हो जाता है, ओके, तब हम dy by dx बोल देते हैं। ये डेल्टा जो है ये d में बदल जाता है, ओके। तो अब हमने पहली चीज क्या बोली कि स्लोप पॉजिटिव है नेगेटिव है। पहले हम डायरेक्शन के बारे में सीखा हमने। तो डायरेक्शन कैसे देखते हो आप? स्टीपनेस से देखते हो या फिर एंगल से देखते हो। आप देखते हो कि भाई एक्यूट एंगल बना रहा है अगर एक्स एक्सिस के साथ तो हमेशा ही पॉजिटिव होगा। तो इस केस में सारे जो ऑरेंज वाले लाइंस हैं ये सारे एक्यूट एंगल बना रहे हैं, इसलिए स्लोप पॉजिटिव था। But in the second case सारे आप यहां ऑब्ट्यूज एंगल बना रहे हैं, uh, with x axis and therefore in all the cases slope was negative. फिर हमने Magnitude के बारे में देखा कि 1 से 2 से 3 तक जाते वक्त स्टीपनेस कम हो रही है, जब भी स्टीपनेस कम होगी तो Magnitude कम होगा। तो यहां पे बोल सकता हूं magnitude of slope, magnitude of slope Magnitude of slope is decreasing, मैं ये बोल सकता हूं। जब भी Magnitude यहां पे देखो स्टीपनेस इंक्रीज कर रही है 1 से 2 से 3 से 4 तक, तो Magnitude इज इंक्रीजिंग आप बोल सकते हो। हमने नेगेटिव स्लोप के लिए भी देख लिया कि नेगेटिव स्लोप में भी कोई ऐसा कोई डिफरेंस नहीं आता है बच्चों। नेगेटिव स्लोप में भी आप देखो Magnitude तो वैसे ही रहेगा, जब भी स्टीपनेस कम होगी तो Magnitude उसका कम होगा। और उसका एप्लीकेशन फिजिक्स में हमने क्या देखा, हमने देखा कि भाई एक्स टी ग्राफ अगर हम बना रहे हैं तो मैं यहां से सिंपली वेलोसिटी के बारे में बता सकता हूं कि वेलोसिटी तो पॉजिटिव है भैया, और वेलोसिटी अगर पॉजिटिव है और उसका Magnitude जो है वेलोसिटी का इंक्रीज कर रहा है। अब एक क्वेश्चन आप होमवर्क के लिए ले लो, अगर आपने लास्ट तक देखा है तो होमवर्क क्वेश्चन आपके लिए ये होगा कि अगर मैंने ये ग्राफ बना दिया, लेट से अगर मैंने ये ग्राफ बना दिया एक्स टी का, एक्स और टी का, तो आपको ये बताना है कि वेलोसिटी केवल देख के वेलोसिटी का Magnitude क्या होगा, is it increasing, decreasing, and, uh, velocity का डायरेक्शन क्या होगा ये भी बताना है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है या दोनों ही है यहाँ पे, तो आपको ये बताना है। और ये इस जगह पे मान लेना कि ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, जस्ट यहाँ पे इस जगह पे हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो इस जगह पे क्या होता है ये भी बताना है आपको। जब स्टार्ट हो रहा है x initial and obviously this is x final, यहाँ पे फाइनली जीरो पे पहुंच जाता है पार्टिकल, ये भी आप बता सकते हो। And this is your t final, ये टी जीरो पे स्टार्ट हुआ पार्टिकल और टी फाइनल तक गया। तो ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, प्लीज इसको अटेम्प्ट कर लो और इसके बारे में मुझे बता देना। थैंक यू बच्चों। एंड इसी तरीके से छोटे 15-20 मिनट के वीडियोस और एक कॉन्सेप्ट सीखेंगे। कल के लेक्चर में हम देखेंगे कि ये Magnitude की बात कर लिए तो क्या मैं एक्स टी से वी टी ग्राफ बना सकता हूँ, वी टी से ए टी ग्राफ बना सकता हूँ। That is what we are going to learn in our next lecture. Thank you बच्चों, all the very best and keep learning.